Hi Bijju, I'm with you. I love you. Hi Bijju, I love you. I love you Bijju. दोस्तों, कहते ही हैं, इंसान इस पृत्वी का सर्वस्षेष्ट प्रानी है. और सर्वस्षेष्ट होने के कारण वो इस दुनिया पर राज करता है. लेकिन क्या आपको मालूम है कि इंसान इस पृत्वी का सबसे स्वार्थी प्रानी भी है? जी हाँ, इंसान के जितना स्वार्थी प्रानी इस पृत्वी में और कोई नहीं है अगर इंसान किसी से प्यार करता है तो बदले में वो प्यार किया पिक्षा भी करता है ताकि उसकी मनो कामना ये पूरी हो लेकिन आज हम आपको बताने जा रहे हैं हमारे पृत्वी पे रहने वाले निस्वात प्राणियों के बारे में जी हाँ, हम बात कर रहे हैं गायों की जो आदिकाल से इंसानों के साथ है और अपने दूद के लावा कही चीजों से इंसानों की जरुरते पूरी कर रहे हैं देखा जाए तो इंसान अपनी माता के दूद के बाद अगर किसी का दूद पीता है तो वह जानो रोक जिसमें सबसे जादा दूद होता है गायों का इसलिए गायों को गौमाता भी कहा जाते हैं ये बड़े गर्व की बात है कि इंसान गायों के योगदान का कुस्तो प्रतिफल दे रहा है लेकिन बहुत दुख होता है ये सुनते हुए और देखते हुए कि कुछ इंसान अपने स्वार्थ के लिए गायों की तशकरी और हत्या करते और करवाते हैं प्रित्वी के चेतनशील और सर्वश्रिष प्रानी इतने भी मुर्क मत बनो पेड ही काट देंगे तो फल कहां से खाएंगे और इसी बात को ध्यान में लगते हुए हमारे भाई बिजु ने एक जन्चितना मुहीम सुरू की है जिसका उदेशे हैं Save the Cow, Save Animal और हम इस मुहीम में पूरे दिल से बिजु के साथ हैं अगर आप भी गाय का दूध या उससे बनीवी चीजों का सेवन करते हैं तो बिजु का साथ दे, दूध का कर्श चुका है और आवाज उठाएं Save the Cow, Save Animal बिजु का समर्थन करने के लिए आपको अपने मुबाइल से खुद का एक वीडियो बनाना होगा जिसमें आपको कहना होगा मैं आपका पूरा नाम, दूध का कर्श चुकाता हूँ, आवाज उठाता हूँ, Save the Cow, Save Animals मैं तुमारे साथ हो बिजु दूधवाला और इस वीडियो को, हैश्टाग बिजु दूधवाला के साथ, आप अपने सोशियल नेटवर्क पे शेर करें बिजु मैं तुमसे बहुत प्यार करते हूँ, सबसे प्यार करते हूँ, सबसे प्यार करें लेकिन शानी वो तो मैं ही करूँ अरे हम टीम बिजु दूर्वाला दूर का घड़ चुपाते हैं आवाज उठाते हैं Save the cow, save animals We are with you, बिजु दूर्वाला